देश में कोरोना वाइरस की दूसरी लहर जिस रफ्तार के साथ तेजी से बड़ी थी अब उसी रफ्तार की साथ ढलती हुई नजर आ रही है लबक छाशट दिनों के बाद कोरोना वाइरस के मामले एक लाख से कम सामने आये हैं पिछले 24 घंटे के गराकडों की बात करें तो पिछले 24 घंटे में स्वास्त मंत्राले के तरफ से जो डाटा पेश किया गया है उसके मुताबिक 86,498 कोरोना के नए मरीज सामने आये हैं इसके साथ हम आपको बता दें मौत के आंकडों में भी अब गिरावट देखने को मिल लही है जो मौत के आकले 4000 के आसपास है फिक ब रगाडार कोरोना वाइरस को लेखे सरकार जिस तरीके से लोगों को सजक कर रही है राज की सरकारों ने एक के बाद एक जो आहम फैसले लिये अब उसका जमीनी असर देखने को मिल ला है अनलोक की प्रक्रिया जो है कई सरकार रकेंदर के सरकार और राज्य के सरकारों ने प्रयास किया और उसमें जनता어गे से सहयोग मिला है उसका अब यही है किक और अबनावायरस की मामले लगता डहल्य देख Phillips वहिंग 是 पहला ऐसा दिन ता जो सोम वार की साम को डाटा पेश किया गया उसमें 86,400 की करीद मामले सामने आए हैं यह उमीद जताई जा रहे हैं कि कुरोना वाइरस के मामले दिन पर दिन इसी तरीके से कम होते रहेंगे अगर दिल्ली की बात करें दिल्ली उत्तव प्रदेश समयत कई राजयों में अब अनलॉक करी प्रक्रिया शुरू हो गयी है हाला कि सरकार ने अनलॉक के लिए भी सक्त गाइडलाइन जा रहे कि हैं कई राजयों में वीकेंड कर्फियू जो सनीवार रविवार का कर्फियू है उसको अभी लागू रखा गया है कई जगहों पे नाइट क ऑब तक पुछे आपडों की बात करें तो लगातार को लेकर करें एक राहत की ख़बर निकल के सामने आ रही है सरकार अभी भी लोगों से अपील कर रहे हैं कि कुरोना को लेकर कि अनलॉक तो सुरू किया गया है आर्थिक गतिविभियों को देखते हुए मार्केट खोले गए हैं ताकि लोगों की खमाई पर असर न पड़े क्योंकि कुरोना के चलते एक महिने से ज्यादा का समय लागडाउन में बीता है तो अभी भी सरकार की यही अपील है अगर घर से बाहर आप निकल लें जरूरी कामों तभी निकले और निकल भी रहें तो कुरोना के प्रोटोकॉल की गाइडलाइन का सकती से पालण करें साथ ही हम भी अपने चैलन के माध्यम से आप लोग सभी से ये अपील करते हैं कि आप लोग कुरोना में घर से बाहर निकल ला है तो तमाम तरीके के जो एक सावधानी है कुरोना से बचाओ कि उसको बरतना बिलकुल भी न भूले